हेलो फ्रेंज विजयास क्रियेटिव गार्डन में स्वाकत है आपका फ्रेंज आज जो है मैं एक क्रिसेंथमम शो में आई हुई हूँ जिसको की गुलदाओदी भीब कहते हैं यहाँ पर बहुत सुंदर सुंदर से और बहुत सारी वेराइटी के क्रिसेंथमम रखे हुए हैं और जो व्यक्ति इस क्रिसेंथमम की देखभाल कर रहा है मैं उनसे भी मिली और मैंने उनसे इसके बारे में जानकारी लेनी चाही कि क्या कैसे करा है इसकी देखभाल तो उन्होंने मुझे सब बताया है जो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगी जो जो बाते उन्होंने बताई है मैंने इस समय वहाँ की आवाज म्यूट कर दी है मतला हटा दी है क्योंकि वहाँ फिल्मी म्यूजिक चल रहा था और अगर आपको सुनाई देता तो मेरे उस वीडियो में कॉपी राइट का स्ट्राइक आ जाता तो मैंने उस आवाज को बंद कर दिया है और वो इनसान है ये ये जो हैं इसी सारी क्रिसंथमम की देख भाल करते हैं और बहुत अच्छे से करी इन्होंने अपनी information मेरे साथ share करी है हम जो है अब आपको इस stage से पीछे ले जाएंगे मतलब इन्होंने बताया है कि ये जो क्रिसंथमम इस तरीके से खिले हुए है ये अभी फरवरी तक ऐसे ही बने रहेंगे मतलब ये थोड़े दिन बाद इनका color change होने लग जाता है ये dull पढ़ने लगते हैं लेकिन जो फरवरी आती है तो ये उपर का पूरा foliage इसका cut कर देंगे अच्छा एक चीज और इन्होंने बताई कि ये जो क्या करते हैं हर color का हर variety का एक एक गमला रखते हैं पॉम-पॉम मम्स बोलते हैं या फिर बटन मम्स बोलते हैं बटन क्रिसंथम मम्स बोलते हैं तो इन्होंने का हर वराइटी का हमें रख लेते हैं पूरा foliage उपर से काड़ देते हैं और नीचे से केवल जो है 4-5 इंच की ब्रांच छोड़ देते हैं मिट्टी से लेकर के उपर-5 इंच तक का है और ये जो है उसमें ये डो महिने गर्मी के कुछ भी नहीं डालते हैं ये वाला बता रहे थे कृल टाइप का कृल मम्स आता है या स्पूल मम्स बता रहे थे तो ये दो महिने कुछ नहीं डालते हैं केवल पानी डालते हैं अच्छा उस पीच में जो नीचे से प्लांट्स निकलते हैं उसको बोलते हैं सकर्स तो वो सकर बड़े होते जब जड़ें पकड़ लेते हैं तब गमला कहते हैं दस इंच कम नहीं लेते हैं जितने प्लांट लगे हैं यह सब 10-10 इंच के में लगे हैं यहां देखिए पतिया नहीं आ रही हैं तो कह रहे थे 10 इंच से बिलकुल कम नहीं लेते हैं और जो मिट्टी लेते हैं इस साधारन मिट्टी जो गाड़ें स्वाइल आती है इसमें केवल गोबर खाद मिलाते हैं इन्होंने बताया है की उस समय जो लगानी के कुछ दिन बाद यह अनपी के डालते हैं जहां उसमें तीन पत्यों की नोड आती है यह उसकी पिंचिंग कर देते हैं पिंचंग करते रहते हैं यी पिंचंग इनकी जो है अक्तूबर तक जारी रहती है अक्तूबर नोंकर की एक स्टेंप में एक फूल निकलता है केवल इसको गर्मियों में में बचाना बता रहें थे बहुत मुश्किल हो और काफी अच्छे यहां पर इंके कलेक्शन है इन्होंने बहुत मेहनत करी है इसको बताते हैं यह की बेंगॉल में इसको चंद्रमलिका बोलते हैं और साउथ में सवंती ऐसे बताया और उडिसा साइड में शेवंती करके बता रहे थे यह मैं शायद कुछ गलत नाम प्रणा वो उनके जो वर्ड मैं कॉपी करना चाहा रही थी तो वो मुझे कहीं पर भी पता नहीं चल पा रहा था एक्चुली वो थोड़ा सा अपनी हिंदी और गांवाली टोन में बोल रहे थे तो मैं क्लियर समझ नहीं पा रही थी तो फ्रेंस उमीद है आपको इंफॉर्मेशन यह पसंद आई होगी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजेगा मेरे चैनल पर ने हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजेगा फिर मिलेंगे आपसे एक नई जानकारी के साथ तक तक के लिए गड़ बाए